अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी tikiya पसंद करते हैं तो tikiya को हम इस तरह से दबाएँगे थोड़ा सा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले की tikiya. इसको हम खासकर व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं। अगर आपका व्रत है तो आप इसको बनाकर खा सकते हैं, या कभी भी आपका tikki खाने का मन है तो आप ये क्रिस्पी tikiya जरूर ट्राई करें। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब चलिए शुरू करते हैं क्रिस्पी tikiya बनाना। कच्चे केले की tikiya बनाने के लिए मैंने तीन कच्चे केले लिए हैं और दो आलू लिए हैं। सबसे पहले हम केले और आलू को कुकर में डाल के दो सीटी आने तक बॉईल करेंगे। अब हम कुकर में केले डालेंगे, आलू डालेंगे, इसमें पानी डालेंगे और कुकर में ढक्कन लगाकर हम गैस पे रख देंगे और दो विसिल आने तक इंतजार करते हैं। ये केले और आलू दोनों बॉईल हो गए हैं, इसको मैंने कुकर से निकाल लिया है। अब हम इसके छिलके उतारेंगे। ये कच्चे केले और आलू को मैंने छील लिया है, इसको अब हम कद्दूकस करेंगे। ये केले कद्दूकस हो गए हैं। अब आलू को भी इसी तरह हम कद्दूकस करेंगे। केले और आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें मिलाएँगे स्वादानुसार सेंधा नमक। मैंने सेंधा नमक काम में लिया है क्योंकि हम व्रत का बना रहे हैं। अगर आप इसको नॉर्मल खाने के लिए बना रहे हैं तो सिंपल नमक भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार लाल मिर्ची। अगर आप व्रत में लाल मिर्ची नहीं खाते हैं तो आप काली मिर्ची का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कुट्टू का आटा। आप चाहें तो इसकी जगह सिंगाड़े का आटा भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसकी tikiya बनाएँगे। सबसे पहले हम हाथों को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस करेंगे। थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे इसका और इस तरह से बना के इसको हम tikiya का शेप देंगे। अब इसको हम प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से सारी tikiya पहले हम बना के तैयार कर लेंगे।
ये सभी tikiya बनाकर मैंने तैयार कर ली है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। tikiya बनाने के लिए तवा मैंने गैस पे रख दिया है। अब हम इसको ऑयल से ग्रीस करेंगे। और इस पे tikiya रखेंगे। ये tikiya को मैंने तवे पे रख दिया है। अब इसमें साइड में थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालेंगे। अब इसको लो फ्लेम पे गोल्डन होने तक सेकेंगे। लगभग तीन चार मिनट हो गए हैं। अब हम tikiya को टर्न कर लेते हैं। ये देखिए गोल्डन हो गई है। इसी तरह से सभी tikiya को मैं टर्न कर लूंगी। ये सभी tikiya को मैंने टर्न कर लिया है। अब दूसरी साइड से भी हम थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालेंगे और इसको दो तीन मिनट के लिए और सिकने देंगे। अब इन tikiya को हम दोबारा से टर्न करेंगे। ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। अब दूसरी साइड से भी थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसको अच्छे से क्रिस्प होने देंगे। ये tikiya दोनों साइड से सेक के तैयार हो गई है। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप ज्यादा क्रिस्पी tikiya पसंद करते हैं तो tikiya को हम इस तरह से दबाएंगे थोड़ा सा और इसमें ऑयल लगाएंगे थोड़ा थोड़ा सा और इसको दो तीन मिनट के लिए और सिकने देंगे। दो तीन मिनट हो गए हैं। अब इसको एक बार टर्न कर लेते हैं। ये देखिए गोल्डन हो गई है। इसी तरह से दूसरी साइड से भी इसको गोल्डन होने देंगे। ये tikiya दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये tikiya हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसको हम चाहें तो चटनी के साथ, चाय के साथ खा सकते हैं, पर इसको और टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा दही और चटनी ये सब मिक्स करेंगे।
इस तरह से tikiya को हमने तोड़ के बाउल में डाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा मैश किया हुआ दही ऐड करेंगे। अब इसमें मिलाएंगे थोड़ी सी चटनी, थोड़ा सा डालेंगे नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची। आप चाहें तो इसमें इमली या अमचूर की चटनी भी मिला सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.